नमस्कार दोस्तों मैं आकाश आपका सुवागत इतिक सेंटे यूट्यूब चैनल पर आज हम लोग मैंस का बहुत इंपॉर्टेंट एक चैप्टर करेंगे जो हम लोगा सीरीज चल रहा है मैंस का और भी एलपी की टेक्निशन ग्रूप डी के लिए तो इसमें देखो बहुत बहुत सारे जो आतें चार्ट के कोश्चंस आएंगे thor wireless 的 उसमें जो सबसे मोफ में क्योंकि है करा दोशे सब्सके पाइवेशन के तो चलिए आज अज स्ट रेुल करतें मीनियर च सब बहुत important chapter है तो पूरा वीडियो को देखिए और अगर अब इन्हें सब्सक्राइब नेखे तो सब्सक्राइब कर लिजे गाइस और बेल आइकन को क्लिक कर लिजेगा नहीं तो notifications नहीं आएंगे और सब notification नहीं आता है उसलिए आप जरू हमारे टेलिग्रम चैनल में जॉइन कर लिजे लिंक नीचे दिया हुआ डिस्क्रिप्शन में यहीं तो आप जाके टेलिग्रम में सर्च कर सकते दिक्स्टरी सेंटर और वीडियो अच्छे लगे तो ज़रू लाइक शेयर कर दीजेगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं देखो यह questions अ एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ ठीके तो आपका नाइन नमबर है तो नौ आप करेंगे तो टोटल एड़ा हो गया 66 बाइन तो 7.33 आपका नमबर हो गया 7.33 ठीके उसके बाद देखो मीडियन तो मीडियन कैसे करोगे तो मीडियन क्या होता है पहले आपको मीडि के हिसाब से आरेंज करना पड़ेगा मतलब छोटे से बड़ा में आरेंज करना पड़ेगा तो पहले 2 आ गया फिर 3 फिर 5 फिर 7 फिर 8 नाइन 10 एन 14 ठीके तो देखो सबसे अगर हम लोग कितना नमबर है 9 तो इस 4 को हटा दो इधर का इधर से और इस 4 को इधर से बीच में क इसमें जो देखो कि most commonly है तो आठ दो बर रिपीट हुआ है तो आठ आपका 8 is the right answer mode हो जाएगा और एक example देख लेते हैं इसमें आपको बताया गया mean median mode निकालो 26 31 21 29 32 26 25 28 का तो आप एड़ आप कर दिये 28 निकला नमबर कितना 8 8 से डिवाइट के 27.25 आ गया इसको फिर रैंक पीच में आएगा तो आप क्या करोगे average कर दोगे 26 28 27 आ जाएगा या कुछ करने की जरूद नहीं है 26 28 में कितना difference है दो तो दो को half करोगे तो एक तो 26 के साथ add कर दो 27 आपका right answer हो जाएगा और mode कितना हो जाएगा क्योंकि 26 दो बा repetition हुआ है तो 26 आपका right answer हो जाएगा और एक example देख लेते हैं तो आपका यह point में भी है तो इसे ही है आप पूरा add करेंगे 8 से divide करेंगे तो 4.72 25 आएगा median उसी को ranking से arrange करोगे तो देखो बीच में आएगा तो 4.72 4.72 उसको दो से करो तो 4.72 ही आएगा answer और क्योंकि 4.72 तीन बार repeat हुआ है तो mode आपका 4.72 ही हो जाएगा उसके बाद और एक question देख लेते हैं इसमें भी आपको दिया हुआ है तो आप पहले median में के लिए add up कर लोगे 11 15.2 आ जाएगा arrange कर लोगे तो आप arrange करोगे तो बीच में देखो ये 3 इधर छोड़ दिया ये 3 इधर छोड़ दिया तो 126.4 आ जाएगा और यहाँ पर क्योंकि कोई भी सभी number अलग-अलग है तो यहाँ पर कोई mode नहीं होगा तो यह बात जरूर याद रखो कभी अगर mode मतलब क्या है एक से ज़्यादा तो सभी अलग-अलग है तो इसमें कोई mode होगा नहीं ठीक है उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट कुछ कोश्टन जो ऐसे आ सकते हैं 21 ब्रिक्स का mean capacity है 24.2 kg 29 similar ब्रिक्स का capacity 23.6 kg तो 50 ब्रिक्स का कितना है तो देखो हम लोग जैसे बनाते हैं तो total आपको वेड निकाल लेना है तो 21 x 24.2 plus कर देंगे 29 x 23.6 डिवाइट कर देंगे तो टोटल 50 ब्रिक से डिवाइट कर दिये तो यह आपका मीन आ गया तो इसी तरह का questions भी आ सकते हैं इस तरह का भी frequency distribution के questions आ सकते हैं अगर आप frequency करोगे तो पहले सब का जो आपका range दिया है उसको average कर लो 150 और 156 का जो average होगा that is 153 उसका जो range दिया 5 उसे multiply कर दो तो इसी तरह आप पूरा इसको लिख लेके आप जो आपका यह होगा that is 50 आप total frequency को add करोगे तो 100 हो जाएगा डिवाइट कर दो 171.7 answer आ जाएगा तो यह दो questions जो है मैं previous year से लिखा आया हूँ तो आपको एकदम देखो मैंने तो पूरा tough भी करा दिया तुरह बहुत जो एकदम अगर बहुत tough paper दे वह आ सकता है लेकिन last year का दो questions देखो एकदम easy तरह से पूछा गया था यह number देखे mean पूछा गया था add up कर दो divided by 10 आचा इसमें एक याद है 0 जो है उसको भी आपको number पकड़ना है आप अगर 0 को हटा देखो देखो मैंने 0 समझाने के लिए लिखके भी रखा 0 को अगर हटा दोगे तो आ अलत हो जाएगा आपका answer तो आपका answer आगे 3.5 और median निकालना था देखो लास्टाइम जो आपको ranking करके ही दिया था मतलब आपको इसको जो एरेंज भी नहीं करना है तो इसका median कितना हो जाएगा तो यह दोनों के बीच होगा 88 तो एट शिक्शन वाइट टू 8 is the right answer ठीक है अच्छा लगे तो like and share करते लिए था थैंक यू फॉर वाचिंग फिर्मिल तेंग नया वीडियो को सब तिल दिन गुडबाए